तो दोस्तों स्वागत है आपका मेरे चैनल code ka bhooka पे। आज की वीडियो में हम सीखने वाले हैं mark tag और small tag कैसे काम करते हैं। आप सबसे पहले समझते हैं होते क्या हैं। देखो आपने सबने स्कूल में या कॉलेजेस में नोटबुक में चीज़ों को हाईलाइट किया होगा बुक पढ़ते वक्त या नोटबुक में लिखते वक्त, ठीक है। तो वैसे ही अगर वेबसाइट में कुछ हमें हाईलाइट करना है तो हम कैसे करें, तो वो हम कर सकते हैं mark tag की मदद से। समझते हैं mark tag किस तरीके से काम करता है। देखो मेरे पास एक पैराग्राफ टैग है और इसके अंदर कुछ टेक्स्ट पड़ा हुआ है, ठीक है। अब इसको मैं ओपन विथ लाइव सर्वर कर देता हूँ पहले, ठीक है। अब मैं चाहता हूँ कि किसी पर्टिकुलर टेक्स्ट को, यानी कि सिर्फ इसको, है ना, मैं हाईलाइट कर सकूँ। तो उस हाईलाइट को करने के लिए हम क्या करेंगे, इस टेक्स्ट को mark tag के अंदर डाल देंगे, ठीक है। इसको यहाँ पर ऐसे mark tag के अंदर डाल दिया। अब जितना भी टेक्स्ट mark tag के अंदर आएगा वो एज अ हाईलाइट हो जाएगा। देखो ये देख रहे हो किस तरीके से हाईलाइट हो गया है। ऐसे आप कहीं पर भी कर सकते हो। जैसे मैं इस पूरी लाइन को डाल देता हूँ mark tag के अंदर, ठीक है, इतने पार्ट को डाल देते हैं, सेव करते हैं तो ये देखो ये पार्ट हाईलाइट हो गया। तो आप देख रहे हो कितना अच्छा लग रहा है। कभी आपको कोई पर्टिकुलर वेबसाइट में या कोई पेजेस जो भी आप बना रहे हो उसमें कुछ पार्ट्स को आपको हाईलाइट करके दिखाना है ताकि यूज़र का फोकस डायरेक्टली वहाँ पे जाए, तो आप इस तरीके से भी कर सकते हो, ठीक है। अब दूसरा जो टैग है हम पढ़ने वाले हैं वो है small tag. small tag क्या करता है, देखो आपको नाम से ही पता चल रहा होगा, वो चीज़ों को छोटा करने का काम करता है। किसी भी टेक्स्ट को वो छोटा कर देगा। जैसे अब इसको देखते हैं, लोरियम इप्सम डॉलर को हम डाल देते हैं small tag के अंदर, ठीक है। देखना है बिल्कुल छोटा हो जाएगा। और इसको डाल देते हैं हम small tag में, सेव करते हैं। देखो ये वाला टेक्स्ट बाकियों के मुकाबले जो भी टेक्स्ट था उस पैराग्राफ में कितना छोटा दिखाई दे रहा है, आपको साफ पता लग रहा होगा फ़र्क, ठीक है। इसको देखो और इसको देखो। ऐसे ही मैं क्या करता हूँ, इस वाले पार्ट को भी जो हमने हाईलाइट किया हुआ है उससे पहले वाले को small tag में डाल देते हैं, ठीक है, ठीक है। देखो ये आपको दिखाई दे रहा है कितना छोटा हो गया। तो mark tag और small tag इस तरीके से काम करते हैं। होप आपको ये बिल्कुल क्लियर हो गया होगा। अगर कोई भी डाउट रहता है तो आप कमेंट सेक्शन में मुझे बता सकते हो। आज की वीडियो में इतना ही। Thank you so much.